चावल से यहाँ पे कुछ किया जा रहा है, देख सकते हो गाइस यहाँ पे आप। तो इनकी फैमिली में लक्ष्मी का जन्म हुआ है। तो स्वागत है गाइस फिर से एक बार हमारे यूट्यूब चैनल में। गाइस आज हम एक ट्राइबल फैमिली में आज इनवाइटेड हैं, स्पेशली आज हमको इन्होंने इनवाइट किया है। तो गाइस स्पेशल ओकेजन ये है कि ये जो ट्राइबल फैमिली है इनके परिवार में एक नया मेहमान आए तो उसकी खुशी में यहाँ पे अभी पूजा पाठ हो रहा है। तो हम भी बैठे हैं इनके साथ, किस तरह से ये पूजा वूजा करते हैं तो हम देखने के लिए यहाँ बैठे हैं। तो स्पेशल ओकेजन ये है गाइज, एक न्यू बॉर्न बेबी इनके परिवार में आया है, नवजात शिशु का आगमन हुआ है, तो इसकी खुशी में ये जश्न मना रहे हैं। तो गाइज हम देखते हैं ये किस तरह से जश्न मनाते हैं और किस तरह से पूजा पाठ करते हैं, तो हम देखेंगे इनके साथ साथ। अभी हम बैठे हैं और अभी जो बेबी है वो भी हम दिखाएंगे, उनके पूरे परिवार से हम मिलाएंगे। तो उससे पहले देखते हैं ये क्या करते हैं लोग। देख सकते हो गाइस यहाँ पे कुछ ट्राइबल महिलाएं जमा हुई हैं इसकी खुशी में। तो दोस्तों ये जो मोमेंट सेलिब्रेट करने का ट्राइबल्स लोगों का जो तरीका होता है वो भी बिल्कुल डिफरेंट तरीके से होता है और इसमें ज़्यादातर ट्राइबल महिलाएं इन्वॉल्व होती हैं। तो अभी आप यहाँ पे जो प्रक्रिया देख रहे हो इसको पूंज रखना कहते हैं। तो मुट्ठी में थोड़े थोड़े चावल लेके यहाँ पे छोटे छोटे ढेर किए जा रहे हैं। उसके बाद महुआ की जो मदिरा है उसका भी यहाँ भोग लगाया जा रहा है, आप देख सकते हो। तो ये पूजा करते वक्त बच्चे की लंबी उम्र की दुआ भी की जाती है, बच्चा स्वस्थ रहे मस्त रहे इसकी यहाँ पे प्रार्थना की जाती है। तो ये जो काम है ये खास करके बच्चे की दाई है वो करती हैं। और पूंज रखने की जो संख्या वो 9 होती है। तो इस बात का जो लिंक है वो जब बच्चा माँ के पेट में होता है तब 9 महीने और 9 दिन होता है, तो उसके हिसाब से ये पूंज भी रखी जाती है। तो ये पूजा विधि हो जाने के बाद महुआ की जो मदिरा है उसका भी यहाँ थोड़ा थोड़ा सेवन किया जाता है। मदिरा का सेवन करने से पहले यहाँ भी बच्चे की लंबी उम्र की दुआ की जाती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो। और अभी यहाँ पे जो पूजा विधि चल रही है इसको ये लोग पेचरोहो पूजा कहते हैं। तो इसका क्या मतलब होता है वो हम आगे वीडियो में बताएंगे आपको।
पानी दीदिया में हरिराम
हाँ बराबर बराबर।
हाँ
हाँ लक्ष्मी ये नहीं लक्ष्मी
अबे वानी अब हला नंदी
बराबर। हाँ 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 हाँ। मदिरा का ट्राइबल्स लोगों में शुरू से इसका बहुत महत्व होता है, जन्म से ही इसका रिलेशन जुड़ा होता है इस चीज का। तो अभी बेबी का जन्म हो रहा है तो पूजा पाठ में भी इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। और जब मृत्यु होता है ट्राइबल कम्युनिटी में तो तब भी इस व्यक्ति को पिलाया जाता है। तो जन्म से लेकर और मृत्यु तक इसका इस्तेमाल करते हैं। तो ये ट्राइबल्स लोगों की जिंदगी जुड़ी हुई एक खास चीज है, तो इसका भी खास यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। हर एक ऐसे कि कोई फेस्टिवल फंक्शन हो इसको जरूर इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका भी बहुत महत्व है। और वैसे तो ट्राइबल्स लोग महुआ का जो पेड़ है उसको कल्प वृक्ष मानते ही हैं। तो गाइज हम भी ट्राई करते हैं, अभी इसका टेस्ट कैसा देखते हैं।
ओ।
नहीं तो एला निकल करा लाल
ये देख सकते हो गाइस, सेलिब्रेट हो रहा है यहाँ पे।
का बाबा ने हाँ
हाँ एलान एलान एलान।
माँ भी पहाड़ी बोठिया
आई बाहे बोठी
देतरा देता ना काकी ता तो
मां बोहे बहु ने
भूरा
तो दोस्तों बच्चा जब जन्म लेता है तो 5 दिनों के बाद इस पेचरों की पूजा की जाती है। वैसे अभी बच्चे की डिलीवरी जो है वो हॉस्पिटल में ही होती है, लेकिन पहले के ज़माने में डिलीवरी की जो प्रक्रिया है वो दाई के द्वारा ही कराई जाती थी। बच्चा जब जन्म लेता है तो उसके 5 दिनों के बाद दाई के द्वारा इस पेचरो पूजा की जो विधि है वो कराई जाती है। तो क्या क्या प्रोसेस होता है वो आप सामने यहाँ पे देख सकते हो।
हाँ
अभी चावल से यहाँ पे कुछ किया जा रहा है, देख सकते हो गाइस यहाँ पे आप
मते आको छोटा पैसा बेने
चावल और तुअर की दाल मिक्स है।
हाँ हाँ त्या टाका पड़े कहा ते
तो बच्चे की जो मम्मी है उन्होंने एक झोली बनाई है और झोली में अभी वो चावल और दाल डाली जा रही है, देख सकते हो यहाँ पे।
पहले पासे होगा कि ठीक।
उसके बाद टाकी देना, जो दाई के हाथ में सूप है उसमें फिर से वो चावल और दाल को निकाल लिया जाएगा। तो ये भी एक पूजा विधि का एक हिस्सा है।
हाँ खबा
बोलने बोले का ना
तो दोस्तों ये जो फैमिली है उससे मिलवाने की अभी बारी है, तो इस फैमिली से हम मिलवाते हैं और जो बेबी है उनकी मम्मी पापा से और दादा दादी हैं इनसे भी मिलाएंगे।
ए मोठाई हो हे
तो चलिए गाइज। तो गाइज यहाँ पे बच्चे की मम्मी बैठी है, तो देखिए देखिए,
सोखान नहीं तो तो
थोड़ा
और ये बच्चे का मामा है <laughs>
अरे
और ये बच्चे का पापा है और ये दादाजी हैं और ये दादी हैं बच्चे की। तो ये है इनकी फैमिली गाइज, और काफ़ी खुश लग रहे हैं सब लोग यहाँ पे देख सकते हो। और बच्चे को यहाँ पे पैसे दे रहे हैं। काय नाव थो यहाँ? हाँ रखाई थो नहीं डिसाइड नहीं कोई है। हाँ तो अभी बच्चे की मम्मी से ही पूछते हैं क्या नाम रखा है।
मैं भी देना हाँ एली भी
क्या नाम रखा है इसका? आराध्या। अच्छा अच्छा, बहुत अच्छा। तो इनकी फैमिली में लक्ष्मी का जन्म हुआ है तो आराध्या नाम रखा गया है।
माते नट बराबर ले दी कोई आगो या
बहुत ही ज़्यादा क्यूट बेबी है गाइस, आप देख सकते हो इतनी सुंदर बच्ची है।
मेल पोइला
तो है ये या वहा है ये चल
तो यहाँ पे स्नैक्स बांटा जा रहा है, अभी चिवड़ा है प्रसाद के तौर पर, यहाँ पे
ले बहनो भी दो दे, ले बहनो भी दो दे।
चिवड़ा दिया जा रहा है।
चल बहनो है टूटा ये टूटो दो भे नहीं का
हाँ हाँ
या ना, इकडे या ना।
या ना इकड़े या ना।
इकडे कहा बसला है
तिबोधा आम्ही मी आहे पहा।
अभी रवा तुल भी लीलांदे।
इकडे या करता दप्त की।
तो आपने डिटेल देखा पेचरा, यानी कि नया जब बच्चा जन्म लेता है तब आदिवासी लोग कैसे पूजा करते हैं और कैसे जश्न मनाते हैं, वो हमने इस वीडियो में देखा। तो गाइस मिलेंगे हम अगले टॉपिक में। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक bye bye and take care.